मेरे प्यारे बचों सुप्रिम कोर्ट में री नीट के रेगार्डिंग जो केस फाइल हुआ था उसका मैंने पहले वीडियो बनाया था कि सुप्रिम कोर्ट में केस फाइल हो चुका है तो आज इसकी हीरिंग थी यानि कि 4 अक्टोबर 21 को हीरिंग थी और ये केस डिस्मिस हो वहां है यानि कि ये क्लियर हो चुका है कि अभी कोई री नीट नहीं होगा अभी NTA द्वारा रजल्ट जारी के आ जाएगा और उसी रजल्ट के बेस पर MBBS, BDS, Admission होगा इस साल के लिए कोई किसी प्रकार के री नीट नहीं होगी तो इसका अगर आप केस स्टेटस देख टू थ्री वन डबल एट डाइरी नम्मर जैसे ही आप फिल करेंगे तो आपको पूरा केस के बारे में डिटेल मिल जाएगी तो यह केस डिसमिस हो चुका है अभी इसमें कुछ भी नहीं है इस केस में अभी किसी परकार का कोई री नीट की कोई संभावना नहीं है मैंने ये पहले भी बताया था कि इसमें कोई दमवाली बात नहीं है री नीट होना बड़ा मुश्किल है ये पहले बताया था ये पहले भी बता दिया था संभावना बता दी थी कि कोट क्या डिसीजन दे सकता है तो ये एक फाइनल अभी हो चुका है कि री नीट नहीं होगा NTA अभी result जारी करेगा तो ये एक छोटी सी जानकारी आपके साथ share करनी थी मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैने